गुम है किसी के प्यार में शोकी लीड एक्टरेस आईशा सिंग की खुपसूरती और आईशा ने किया ये बड़ा कारनामा की नील भट भी हुए फिदा आईशा के लिए बूली ये बड़ी बात तो फिर चलिए आपको बताते हैं कि कैसे एक बार फिर आईशा ने जीता है फ और वैकेशन ट्रिप इंजॉय कर रहे तो दूसरी तरफ आईशा सिंग भी फिलहाल के लिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ वैकेशन पे निकल चुकी हैं आईशा ने शो छोड़ने के बाद से ही ये कहा ता कि वो बहुत जल्दी नए शो का हिस्सा बनेंगी इसी पीच नील भट ने भी ये कहा है कि उनको भी कई सारे ओफर आ रहे हैं कई सारे ऐसे भी ओफर हैं जिसमें आईशा और नील भट को एक बार फिर काश्ट करने की बात कही जा रही है लेकिन आईशा सिंग के कुछ नए लुक पर फिदा हो गए हैं नील भट और नील भट ने तारिफ की कहा आईशा सिंग हर एक लुक में बिल्कुल परफेक्ट लगती है और यही वो बड़ी वज़े है कि आईशा की सभी अदाओं पर फैन्स फिदा हैं इस वक्त आप पो बता दे आईशा ने कुछ ऐसे बड़े सर्टिफिकेट भी अपने नाम किये हैं जा पर यह कहा कि आईशा क्या फैन्डम इतना बड़ा है कि आईशा डिसर्फ करती हैं यह सारी चीजे जो भी अच्यूमेंट आईशा ने इतने कम समय में हासिल किया है वो बिल्कुल एक काबिले तारीफ है फिलहाल के लिए नील भट और आईशा सिंग रसिंग के रिलेशन पे आ